नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं आपको आज बताने जा रहा हूं कि जो है शनिदेव क्या करने वाले हैं। साल 2021 में शनिदेव मकर राशि में ही विराजमान रहेंगे। शनि मकर राशि में वक्री और मार्गी रहेंगे। शनि 23 मई 2021 को मकर राशि में उल्टी चाल चलेंगे। वहीं 11 अक्टूबर 2021 से दोबारा शनि सीधी चाल चलेंगे। इस दौरान धनु, मकर और कुंभ राशि वालों पर शनि की साढ़ेसाती और मिथुन और तुला राशि वाले जातकों पर शनि की ढैया रहेगी। शनि के वक्री होने से कुछ राशि के लोगों को लाभ होगा तो कुछ के लिए नकारात्मक परिणाम भी सामने आएंगे। मित्रों, शनि के वक्री होने से शनि के साढ़ेसाती वालों में से जो धनु राशि वाले हैं उनको शनि के वक्री होने से लाभ होगा। इस राशि के लोगों को भवन, भूमि आदि खरीदने के लिए बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं और इन राशि वालों का अगर नौकरी कर रहे हैं तो उसमें प्रमोशन होने के भी चांस दिख रहे हैं। वहीं मकर राशि वालों के लिए समय थोड़ा मानसिक तनाव लेकर आ रहा है। इन लोगों को काफ़ी मेहनत करनी होगी। कुंभ राशि वालों के लोगों पर शनि की साढ़ेसाती शुरू हुई है, इसीलिए इस राशि के लोगों को पैसे की समस्या बनी रह सकती है, जिसके चलते लोन भी लेना पड़ सकता है। इसके साथ ही नौकरी में भी इस राशि के लोगों को समस्याएं भी आ सकती हैं। मित्रों, कर्क और तुला राशि पर शनि की ढैया होगी, इसलिए इन राशि वालों को सतर्क रहने की ज़रूरत रहेगी। ये लोग अपनी तरफ से काम और ईमानदारी और मेहनत से काम करेंगे तो लाभ होगा। दोस्तों, अगर ये हमारी जानकारी आपको पसंद आ रही हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें। धन्यवाद।